हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की चर्चा करेंगे जो आने वाले intermediate board exam के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। इसमें पहला पॉइंट है कि F1 का क्रॉस जब हम अप्रभावी जनक से कराते हैं तो इस क्रॉस को क्या कहते हैं। F1 पीढ़ी का क्रॉस जब हम अप्रभावी जनक मतलब रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं तो इसे हम टेस्ट क्रॉस कहते हैं, इसे हम टेस्ट क्रॉस कहते हैं। इसी प्रकार से जब F1 का क्रॉस प्रभावी या अप्रभावी किसी भी जनक से करा दें तो इसे हम बैक क्रॉस कहते हैं। ये टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। नियंत्रित पर परागण के विभिन्न चरण कौन से होते हैं, ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का पॉइंट है। नियंत्रित पर परागण के विभिन्न चरण कौन से होते हैं, तो सबसे पहले इसमें हम जनकों का चयन करते हैं। ठीक, पहले हम पेरेंट्स का चयन करते हैं इसमें। इसके बाद जो मादा जनक होता है उससे नर भाग को हटा देते हैं, तो इसे हम कहते हैं मादा जनक का विपुंसन। अब इसके बाद क्या कर देते हैं, उसको हम बैगिंग कर देते हैं, मतलब बैग लगा देते हैं उसमें, ताकि अनावश्यक जो परागकण है वो ना आने पाए। फिर क्या होता है, फिर हम कृत्रिम पर परागण करते हैं, कृत्रिम पर परागण करवाते हैं, मतलब अपना इच्छित परागकण डलवाते हैं। इसके बाद पुनः बैगिंग कर देते हैं और फिर उसको मैच्योर होने दिया जाता है, फिर फल बन जाता है। तो ये नियंत्रित पर परागण के चरण थे। क्या एक कुकुरबिट में विपुंसन की आवश्यकता होगी? तो यहाँ पर सबसे पहले दो बातें ध्यान देना है कि कुकुरबिट जो होता है वो एक लिंगी होता है। कुकुरबिट जो पौधे होते हैं कुकुरबिटेसी कुल के, वो एक लिंगी होते हैं। और विपुंसन का मतलब होता है नर भाग को हटा देना, द्विलिंगी पुष्प हो उसमें से नर भाग को हटा देना, ये विपुंसन कहलाता है। तो क्या एक कुकुरबिट में विपुंसन की आवश्यकता होगी? तो नहीं होगी, क्योंकि कुकुरबिट एक लिंगी है और विपुंसन हम द्विलिंगी पुष्पों पर करते हैं। चवालीस प्लस एक्स एक्स वाई बराबर सैंतालीस गुणसूत्र किसका उदाहरण है? तो ये याद रखना क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का उदाहरण है। चवालीस प्लस एक्स एक्स वाई, चवालीस क्या होते हैं? ऑटोसोम होते हैं। एक्स एक्स वाई मतलब यहाँ पर, यहाँ पर एक एक्स गुणसूत्र की अधिकता हो गई है। तो इसमें क्या होता है, जो पुरुष होता है वो स्त्री जैसा दिखाई देने लगता है, इसे हम क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम कहते हैं। चेकर बोर्ड द्वारा आनुवंशिकी के परिणामों को सर्वप्रथम किसने प्रकट किया था?
तो चेकर बोर्ड द्वारा अनुवांशिकी के परिणामों को सर्वप्रथम पुनेट नामक वैज्ञानिक ने प्रकट किया था। मनुष्य में जीनी व्यतिक्रमों की वंशागति के उदाहरण, जीनी व्यतिक्रमों को मतलब जी, जेनेट, जीनी डिसऑर्डर, मतलब जीन में जो डिसऑर्डर हो जाते हैं तो उनकी वंशागति के उदाहरण कौन से हैं? रंजकहीनता, एल्बिनिज्म कहते हैं इसको, और ये एल्केप्टोन्यूरिया होता है। रंजकहीनता और एल्केप्टोन्यूरिया। बार पिंड की खोज किसने की थी? तो बार पिंड की खोज मुरे बार ने 1949 में किया था। ठीक, अच्छा, बार पिंड जो होता है या बार बॉडी जो होती है वो फीमेल पर पाई जाती है, मेल पर नहीं पाई जाती है। वंशागति का गुणसूत्र सिद्धांत किसने दिया था? तो सटन और बावेरी ने 1902 में वंशागति का गुणसूत्र सिद्धांत दिया था। एक युग्मजी यमज और द्वियुग्मजी यमज में अंतर क्या होता है? एक युग्मजी यमज जो होते हैं इन्हें मोनोजाइगोटिक ट्विन्स कहते हैं। मतलब एक जाइगोट से अगर जुड़वा बच्चे जुड़वा बच्चे विकसित हो रहे हैं तो इसे हम एक युग्मजी यमज कहेंगे। अगर अलग-अलग जाइगोट से विकास हो रहा है जुड़वा बच्चों का तो इसे हम द्वियुग्मजी यमज या डाईजाइगोटिक ट्विन्स कहते हैं। अपूर्ण प्रभाविता तथा सह प्रभाविता में F2 पीढ़ी में फीनोटाइप एंड जीनोटाइप अनुपात क्या होता है? अपूर्ण प्रभाविता इसको हम इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहते हैं, सह प्रभाविता इसको हम कोडोमिनेंस कहते हैं। तो इन दोनों में F2 पीढ़ी में फीनोटाइप एंड जीनोटाइप अनुपात क्या होता है? तो ये सेम होता है दोनों पर, एक अनुपाते दो अनुपाते एक, फिनोटिपिक और जीनोटिपिक दोनों अनुपात सेम होते हैं अपूर्ण प्रभाविता और सह प्रभाविता में। अपूर्ण प्रभाविता की खोज किसने किया था? तो अपूर्ण प्रभाविता की खोज, अपूर्ण प्रभाविता की खोज कार्ल कोरेंस ने किया था। किस पर किया था? मिराबिलिस जलापा नामक पौधे पर किया था। सह प्रभाविता क्या होती है? जब F1 पीढ़ी के विषम युग्मजी में, F1 पीढ़ी का जो संकर पौधा होता है या संकर जीव होता है वो विषम युग्मजी होगा, उसमें दोनों एलील जब प्रकट हो जाते हैं, साथ साथ दोनों एलील प्रकट हो जाते हैं, तो यह सह प्रभाविता कहलाया करता है। इसका उदाहरण मनुष्य में रक्त वर्गों की वंशागति है।
मानव की प्रत्येक कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मानव की प्रत्येक कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या तेईस जोड़ी होती है। सिकल सेल एनीमिया में कौन सा त्रिक वैलीन को कोड करता है? ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिकल सेल एनीमिया में कौन सा त्रिक वैलीन को कोड करता है? तो जी यू जी यह वैलीन को कोड करता है। व्यक्ति जिसका जीनोटाइप आई ए आई बी है, ए बी रक्त समूह प्रकट करता है, यह किसके कारण होता है? तो यह सहप्रभाविता के कारण होता है। जेड जेड अपान जेड डब्ल्यू प्रकार का लिंग निर्धारण किसमें पाया जाएगा? तो यह पक्षियों में पाया जाता है, अर्थात मोर में। ये एक बार बोर्ड परीक्षा पर आया हुआ क्वेश्चन है, उसमें पक्षी की जगह पर मोर दिया था, तो ये मोर और पक्षी एक ही बात है। मेंडलीय विकार कौन-कौन से होते हैं? तो मेंडलीय विकार हीमोफीलिया, वर्णांधता, दात्र कोशिका अरक्तता, phenyl ketonuria, thalassaemia, cystic fibrosis, ये जितने हैं ये सब मेंडल मेंडलीय विकार हैं। और क्रोमोसोमी विकार Down syndrome, Edward syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, ये जो हैं ये क्रोमोसोमी विकार हैं।